नमस्कार दोस्तों, निकल के आई है एक बड़ी खबर। mumbai के पूर्व पुलिस कमिश्नर Param Bir Singh ने आज ये दावा किया है कि महाराष्ट्र के गृह मंत्री Anil Deshmukh जी ने Sachin Vaze, जो अभी अरेस्टेड है, Sachin Vaze को ये ऑर्डर दिया था कि हर एक महीने Sachin Vaze सौ करोड़ रुपए एक्सटॉर्ट करके लाके इनको दे। ये बड़ी खबर अभी निकल के आई है। टाइम्स now ने यहाँ पे ट्वीट किया है, आप देख सकते हो कि Param Bir Singh ने अभी ये शॉकिंग बात कही है कि एक पुलिस ऑफिसर हर महीने सौ करोड़ रुपए लोगों से एक्सटॉर्ट कर रहा है और वो लाके होम मिनिस्टर को दे रहा है। अगर ये बात में सच्चाई है तो क्या Anil Deshmukh जी ऐसा कर रहे थे? अभी Anil Deshmukh का जो नेक्स्ट स्टेटमेंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। दूसरी बात जो मैं आपको यहाँ पे मेंशन करना चाहता हूँ वो ये है कि अगर ऐसा असल में हुआ था कि Sachin Vaze को बोला गया था कि तुम हर महीने मुझे सौ करोड़ रुपए लाके दो, तब तो Param Bir Singh ही पुलिस कमिश्नर थे, तो उनके नाक के नीचे ये सब हो रहा था, तो इनको पता था, तो इन्होंने क्यों तब कोई एक्शन नहीं लिया? अब जाके वो ऐसा बोल रहे हैं। चलो देर आए दुरुस्त आए, उन्होंने बोला तो सही, तो उसमें अभी कार्रवाई ज़रूर होगी एंड अभी पता चल जाएगा कि mumbai में, महाराष्ट्र में कितने पैसे एक्सटॉर्ट होते हैं। दोस्तों ये आप देख सकते हो काला सच, जो बड़े बड़े स्टार्स है, जो बिजनेसमैन है, उनसे पैसा एक्सटॉर्ट किया जाता है। Sushant की मौत हुई थी चौदह जून को दो हज़ार बीस है, उसके बाद तहलका मच गया, सबको पता चल गया कि mumbai में किसी को भी मार के उसका सुसाइड बताया जा रहा है, सुसाइड का नाम दिया जा रहा है। Mansukh Hiren की जब मौत हुई थी तब उसको भी सुसाइड का नाम दिया गया। फिफ्थ मार्च को Mansukh Hiren की बॉडी मिली थी थाने क्रीक में एंड उसके बाद mumbai पुलिस ने उसको भी सुसाइड बताया था, Sushant की मौत को भी सुसाइड बताया था। सो, इसमें रिलेशन तो है। और Mansukh Hiren Sachin Vaze को पैसे देते थे, Sachin Vaze Mansukh Hiren को एक्सटॉर्ट करते थे। ये बात Mansukh Hiren की वाइफ ने भी बताया है। Mansukh Hiren की वाइफ विमला, जो Mansukh Hiren की मौत होने के बाद आके ये बताया था कि Mansukh Hiren का जो मौत है वो सुसाइड नहीं है, मर्डर है और Sachin Vaze उसमें रिलेटेड है। तो अभी आज ही एन आई ए को ये केस दिया गया है। पहले तो Mansukh Hiren का केस ए टी एस हैंडल कर रही थी, अब एन आई ए हैंडल कर रही है और उसके ऊपर अभी ये mumbai के ex police commissioner Paramvir Singh का ये बड़ा स्टेटमेंट। अभी दोस्तों ये केस इधर से उधर जा रहा है। पहले तो ये एंटीला बॉम्ब स्केयर केस था, उसके बाद Mansukh Hiren का मर्डर केस निकल के आया, अब ये एक्सटॉर्शन केस, पता नहीं ये और कहाँ कहाँ जाएगी। लेकिन जो भी अपडेट्स आएंगे मैं आप तक पहुंचाता रहूंगा। दोस्तों मेरे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए शुक्रिया। टेक केयर, जय हिंद।